मानिय उप्स्टेटि पूरे आज हम सब महेंगाई के इस गंभीर विशय पर चर्चा करने के लिए यहां एकत्र हैं विगत कई दिनों के उग्रवाक युद्ध के बाद आज यह चर्चा हो रही है और चर्चा के दौरान भी हमने देखा कि विपक्ष के कई सदस्यों का पड़ा आक्रोश, आवेग और नैन सुक की कथा सभी चीजें व्यक्त की गई परंतु अभी कुछ देर पूर्व जो एक दृष्य सदन में दिखा था कि जब ऐसा लगा था कि वो नैन को सुख देने वाला नहीं था कि जब विपक्ष की लगभग सारी सीटे खाली नजर आ रही थी परंतु अच्छा हुआ कि विपक्ष ने अपनी जगह पहचान ली और समय रहते हुए आंशिक उसकी भरपाई कर दी अब मैं यह कहना चाहता हूँ विशय पर आ रहा हूँ विशय सुनने वालों के मन में विशय के पृति कितरा अगाद इसने था यह उनके उस कारे से दिख रहा था अब मैं विशय पर आता हूँ विशय बहुत व्यापक है महेंगाई का विशय बहुत व्यापक है इसलिए इसको गंभीरता से और व्यापकता से समझने की आवशक्ता है आज यहाँ बताए जा रहा है कि महंगाई बहुत गंभीर इस्थिती में है परन्तु मैं यह अभी याद दिलाना चाहता हूँ कि 2019 का लोग सबा चुनाओ एक मात्र ऐसा चुनाओ था जिसमें महंगाई मुद्दा नहीं था और 2004 का लोग सबा चुनाओ चुनाओ छोड़ दे आनि था हर चुनाओ में महंगाई मुद्दा होता था आज की महंगाई के हम बात करें तो भारत में रेट आफ इंफलेशन जो अगस्त के महिने की है वो 7.001 प्रतिशत है अब यदि हमें महंगाई को पूरी तरह समझना है तो थोड़ा इसको व्यापक रूप से समझना होगा मैं अपने विपक्ष के सदस्यों से कहूंगा कि वो जरा इस बात पर मुलाहिज़ा फरमाएंगे कि इस समय विश्व में महंगाई की दर में इटली में 7.9 प्रतिशत है जर्मनी में 7.5 प्रतिशत है कैनेडा में 8.1 प्रतिशत है यूरोपियन यूनियन में 8.9 परसेंट है यूएन में 9.6 के साथ बोलेंगा बिलकुल बिलकुल जर्मनी में यूएस में 9.1 परसेंट, बिटन में 9.4 परसेंट, इस्पेन में 10.8 परसेंट, चाइना में 2.5 परसेंट, चाइना में इसलिए कम है, चुकि उनके कंजूमर प्राइज इंडेक्स का जो क्राइटेरिया है, जिसमें उन्होंने फूड और क्लोथिंग को ज्यादा महतुदे रखा है, and the source is South China Morning Post, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में इस बात को दर्ज किया है, अब आप आईए, महंगाई की दर, आज ये कोई मुश्किल बात नहीं है कि पूरे दुनिया के देशों में महंगाई की दर क्या है, जाके चेक कर लीजे, भारत की महंगाई की दर साथ पृस्यत है, दुनिया में 63 देश ऐसे हैं, जा महंगाई की दर 10% से उपर है, इतना ही नहीं है, कुछ देशों में 50 पृस्यत, 100% और कुछ देशों में 200% भी महंगाई की रेट है, इसके बावजूद हमारे देश में 7 पृस्यत महंगाई की रेट है, महंगाई है, मैं इससे इंकार नहीं करता हूँ परन्तु अब मैं आपको और भी सोर्स के साथ बताता हूँ समस्या सिर्फ इतनी ही व्यापक नहीं है इसकी व्यापकता पे ध्यान लीजिए विश्व की सबसे बड़ी अर्थवर्वस्था अमेरिका उसमें पहली बार अपना strategic oil reserve खोला in order to curtail inflation and the source is 23 November 2021 White House की press release कभी बताईए आपको ग्यात इतिहास में ध्यान हो बहुत बड़े बड़े विद्वान ग्याता लोग हैं हमारे विपक्ष में जब उन्हें याद हो कि अमेरिका ने महेंगाई को नियंतित करने के लिए अपना strategic oil reserve खोला हो और उस खोलने के बात कितना अंतर आया है अमेरिका के एनरजी डिपार्टमेंट की प्रेस रिलीज 26 जुलाई 2022 वह कहती है कि strategic oil reserve खोलने के बाद भी 40 cents पर गैलन ही कम हुआ है यानि समस्या कितनी व्यापक और गहरी है उसे समझने के लिए यहाँ आवश्यक्ता बिल्कुल साथ टूदी पॉ महेंगाई और महेंगाई की बात मैं अभी कह रहा हूं हमारे विपक्ष के सबसे प्रमुखनेता ने जिस धरती से जाकर ग्यान दिया था उस धरती पर 9.4 परसेंट है ब्रिटन में यह बताईए वहां से जाकर महेंगाई की बात की थी हम विशह पर बात कर रहे हैं और इसल जी हम बिलकुल बता रहे हैं रिकार्ट में नहीं जाएगा दुनिया में ही देश में नहीं दुनिया में भी क्या इस्थिती है समझने की जरूरत है आप हमारे मकान की मजबूती की बात कर रहे हैं तो जल जले पर भी नज़र डालिए और चाइना के अंदर भी मीडिया में ये रिपोर्ट है कि कितने बैंक जिनों ने अपना डिफॉल्ट कर दिया पेमिंट उसका तो लोगसभा में वित्मंत्री महोद्या ने विवरन दिया है युनान प्रविंस में यह भी रिपोर्ट है कि बैंकों के बहाँ टैंक लगाने पड़े या इस्तिती है विश्व में च के साथ बोल रहा हूं ब्लूमबर्ग्स की पूरी दुनिया के भारत सहीद देशों के बारे में मंदी की रिपोर्ट भी उपलब्द है जिसकी अनुसार इस समय अमेरिका के मंदी में जाने की संभावना है 38 प्रतिशत यूरोपियन यूनियन की है 50 प्रतिशत चीन की है 20 पर में ये चाहूंगा कि सब लोग शांती से सुनें तो बहतर बात रहती है अब मैं आ रहा हूं अब दूमबर्ग्स के अनुसार भारत की अर्थ विवस्था को मंदी में जाने की संभावना है 0% विशे प्यारा हूं इसलिए मैं कहना चाह रहा हूं मैं क्यों विशे बता रहा था अरे हमारी हालत तो वो है कि समुंदर में सूनामी आई हुई है अगल बगल के जहाज पल्टे गिरे जा रहे हैं हमारा कैप्टेन कितनी सावधानी के साथ जहाज को लेकर आगे जा रहा है और ये कह रहे हैं कि अगल बगल के पलटते जहाजों को मत देखो हमारे जहाज परिस्थितिया हो, मैं उनके लिए एक पंक्त कहना चाहूंगा, कि वह पत्थ क्या पतिक कुशल्टा क्या, जो पत्थ में विखरे शूल नहों, और नाविक की धैर परिक्षा क्या जो धाराएं प्रतिकूल नहों, तो इस प्रतिकूल धारा में हम अपनी अर्थ विवस्ता को कैसे ले जा रहे हैं अब अगली बात आती है डॉलर के मुकाबले रुपए की वैल्यू कम हो रही है डॉलर के मुकाबले रुपए की वैल्यू क्यों कम हो रही है और वास्विक्ता में रुपए की स्थिती क्या है यह भी मैं आपको बताने चाहता हूँ कि इस समय प्रकाश ज सब्सक्राइब कि फिरों के मुकाबले थोड़ा इंप्रूफ किया準 तो सिर्फ अमेरिका केंदर इत्मान सिक्ता से थोड़ा बाहर आईये और उसके बाद भी आपको दिखेगा कि वस्ट्रिक्ता क्या है और अमेरिका में भी डॉलर के मुकाबले हमारी रुपए की वैलू क्यों कम हो रही है क्योंकि अमेरिका अपने डॉलर के मूले बढ़ा रहा है मैं फिर कोट कर रहा हूँ 27 जुलाई 2022 CNBC की रिलीज वो कहता है FED हाइक दे इंटरेस्ट रेट बाई 0.7% 2nd consecutive term in order to contain inflation वो अपनी महंगाई को बचाने के लिए लगातार दूसरी बाई 0.7% पॉइंट की बढ़ोत्तरी कर रहे है इस कारण से डॉलर के मूले में आपको यह अंतर नजर आ रहा है इसलिए येन हो या यूरो हो या स्टरिलिंग हो वो अंतर नहीं नजराता है अब भारत में हमने क्या किया मोदी जी के नितृत में निर्विला जी जो काम कर रही है हमारी इस्तिती क्योँ बहतर है उसका भी मैं कारण बताना चाहता हूँ कारण ये है कि हमारे यहां महंगाई और विकासदर दोनों संतुलित इसलिए हैं कि हम विश्व की बड़ी अर्थवस्थाओं में एक मात्र बड़ी अर्थवस्था हैं जिसका debt to GDP रेशियो सबसे कम है बाकी सभी अर्थवस्थाओं का debt to GDP रेशियो 100% से उपर और इतना ही नहीं महेंगाई को नियंत्रिट करने के लिए जरूरी था कि हमारे पूरी अर्थवस्था की मजबूत आधार हो और उस मजबूत आधार के लिए डाइकनॉमिस्ट जो जिनोंने कोट करते हुए भारत के बारे में लिखा है कि पाँच प्रमुक कारण रहे जिसकी वएसे भारत इस परिस्थिती में भी महेंगाई और रिसेशन के दौर में नहीं जा पा रहा है पहला कारण उन्हें बताया कि सिंगल मार्केट हमने क्रियेट की यानि GST दूसरा बताया गया कि expansion of industry but with a shift towards renewable energy और solar energy से लेकर hydrogen energy तक के लिए क्या हो रहा है वो हमें सब को पता है फिर moving from supply chains away from China चुँकि आज चीन के अंदर जो हो रहा उस कारण से तमाम products की supply chain पर प्रभाव पढ़ ला है दुनिया के अंदेश प्रभावित हो रहे हैं पर उन तो भारत ने उससे अपने को बचाने में सफलता हासिल की है and the prominent use of IT जो हमने IT का use किया है जंदन, mobile इस कारण से भी काफी हद तक गतिशीलता बनी हुई है and the high welfare society इस विपरीत परिशितियों में गरीबों को किस प्रकार से जन कल्यानकारी योजनाय चलानी चाहिए वो इस कारण से भी हमारी स्थिती अच्छी है और इसी लिए जो international economic resilience की rank में हमारी rank बढ़ने के बारे में भविश्यवानी की गई है कि भारत अब हो सकता है कि जर्मनी और कनाड़ा के बाद सबसे बहतर international economic resilience की दर्ष्टे second rank पर पहुचने की संभावना है और इस कारण से क्या है आपका टाइम समापत पर रहे तो पंदरा मिनिट बताया है अब उसके बाद भी मैं बताने चाहता हूं मैं दो तीन मिनट और नहींगा दो तीन मिनट नहीं एक मिनटा पांच मिनट देने में मुझे कौपत नहीं बगर सबका टाइम एकसेप्ट बीजेपी अंड कांग्रेस अलमोस्ट सबका समय समप्त हो चुका है कुछ पार्टी ने सुबेस नाम नहीं दे पाया वो लोग अभी नाम दे रहे हैं तो इसको एक एक मिनट दियो तो भी उसमें में समय लगए हमारे पूरवर्ती वक्ता नहीं समय से प देखे उसके बाद भी हमारा foreign exchange reserve इस समय all time high है all time high foreign direct investment है इसके बावजूद जबकि यह भी अथार्थ है कि कुछ काम ऐसे हैं जो सिर्फ केन सरकार कर रही राज सरकारे नहीं कर रही हैं जैसे number one 80 क्रोलों को अनाज देना number two सबको मुफ्त ठीका लगवाना number three चाइना के सीमा के उपर भारी infrastructure development करना वहाँ पे cost कई गुना जादा आती है सामान ने उससे इसलिए अब मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहूंगा कि अगर आप पूरी तरीके से analysis करना चाहें घर के अंदर भी तो हम यह भी बताना चाहेंगे कि इस समय कुछ राज्य ऐसे हैं जिनकी की percentage of inflation र और बंगाल का आठ दशमलों दो साथ परसेंट है राजस्थान का साथ दशमलों तीन शे परतिशत है तो हम विराठ दृष्ट से देखें हैं सूख परसे देखें हमें दोनों दृष्टी से यह समस्या समझ में आ रही है परन्तु मैं यह भी बताना चाहता हूं कि महेंगा पचास साल की सबसे बुरी अर्थवेश्था मुझे याद आता है सवापति मौदेम 2022 में है ठीक 50 साल पहले 1972 में आज है रेट ऑफ ग्रोथ 8.5% और उस समय क्या थी माइनस 0.55% और इतना ही नहीं था इतना ही नहीं था याद करिए उस समय रेट ऑफ इंफलेशन कित्ती थी 16% 28% की रेट ऑफ इंफलेशन 91 में सोना गिरवी रखा गया कहते हैं उससे बुरी स्थिती थी इसलिए मेरा मानना है कि जो बाते कही जा रही है वो यथार्थ पे कहें मैं समराइज करते हुए कहना चाहूंगा महंगाई को लेकर कितनी शिद्धत है हमारे विरोधियों में ह हमें ध्यान आता है भी कुछ दिन पहले कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से एक प्रेस कॉंफरेंस हुई जिसमें जिक्र किया गया कि एक साल पहले जैपूर में एक रैली की थी महंगाई के लिए मगर उस रैली में महत्पूर बात ये है कि कॉंग्रेस के चिर्युवा नेता दस मिनट हिंदू बनाम हिंदुत पर भाशन दिया था यानि ये दर्शाता है कि दिल में क्या है और वास्विक्ता में क्या है परन्तु इससे मुझे एक बात याद आई मुझे लगा कि उनकी सोच बहुत सही थी चुकि जिस जमाने में याद करिए जब उनकी सरकार थी तो रेट ऑफ ग्रोफ दो परसेंट थी जिसको मजाख बुनाए जाता था हम लोग का कहा जाता था ये दो परसेंट हिंदू ग्रोफ ग्रोफ रेट है और अब 8.5 परसेंट है ये हिंदुत की ग्रोफ रेट है इसलिए ये अंतर है जिनको नहीं समझ में आता था उनसे अब तक और अंतर मैं सिर्विय कहना चाहूंगा कि तुलनात्मक्दू से बहुत सारे आकड़े थे उसमें ना जाते हुए हाँ शक्ती सिंग्जी ने कहा इमानदारी से स्विकार करिये कि महंगाई है हम कहते हाँ बिल्कुल है जनाब मगर इस समय चमन में बाहर का नहीं खिजा का महौल है इसके बावजूर हमारे माली ने जिस जंग से सीचने का प्रयास किया है और आपने जो किया था ये पंक्ति कहते हुए समाप्त करता हूँ महंगाई को लेकर जो थ से वही दावा करें हैं अब चमन की रहनुमाई का बनने वाद